नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, शाम के समय कभी भूल कर भी इन चीज़ों का दान बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे घर परिवार की सुख शांति भंग होती है। दोस्तों, हिंदू धर्म में दान हमेशा से लोग करते आ रहे हैं। शास्त्रों में भी दान का काफी महत्व है। कहा जाता है अगर किसी को सच्चे मन से दान दिया जाए तो इसका पुण्य आपको जरूर मिलता है, जो कि काफी शुभ होता है। दान का महत्व ज्योतिष शास्त्र में भी बताया गया है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी जरूरतमंद की मदद करता है, अर्थात उसे अपने सामर्थ्य के अनुसार दान देता है, तो उसे पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, हालांकि दान आप किसी भी वक्त दे सकते हैं, लेकिन कुछ मान्यताएं ऐसी हैं जिनके अनुसार शाम के समय किसी को भी दान नहीं देना चाहिए। अगर ऐसा किया जाए तो ये काफ़ी अशुभ माना जाता है। शाम के समय दान करने से आपके जीवन में कई तरह की समस्याएं आनी शुरू हो जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर शाम के समय दान क्यों नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि शाम के समय व्यक्ति को दूध का दान नहीं करना चाहिए, क्योंकि दूध को माता लक्ष्मी और चंद्रमा का प्रतीक माना जाता है। शाम के समय दूध का दान करने से घर में बरकत नहीं आती। आगे दोस्तों बताया गया है, शाम को लहसुन और प्याज का दान भी ना करें। इसका संबंध केतु ग्रह से होता है। इन चीजों का दान करने से व्यक्ति को कई तरह की समस्याएं झेलनी पड़ सकती हैं। दोस्तों, एक मान्यता यह भी है कि घर में लक्ष्मी का आगमन शाम के समय ही होता है, इसलिए शाम को किसी को भी पैसों का दान ना करें। यदि आप ऐसा करेंगे तो लक्ष्मी आपके घर से विदा हो जाती हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोज़ को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे Fearless.